आपके सामने आपकी किताब महेश्वरी मित्तल का ही क्वेश्चन है। इसके बाद फिर धीरे धीरे हम टेन ईयर के भी क्वेश्चन करेंगे, ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक ही क्वेश्चन करने वाले हैं, हम सारा सवाल करने वाले हैं, एक भी सवाल नहीं छोड़ेंगे, चाहे क्वेश्चन कहीं से भी हो। हम बात करते हैं सर इसमें क्या है, क्वेश्चन पढ़ लो। कहता है sir 200 ton of raw material use production of the commodity, commodity होता है प्रोडक्ट, थ्रू टू process, दो process में जाएगा, जैसे कि एक मटेरियल लगेगा process वन के अंदर, ये ये अमाउंट है हमारा, और वर्क ये लगेगा, और इसके अंदर कहता है 10% मटेरियल वेस्टेज हो जाएगा, the wastage has been normal होगा, द स्क्रैप वो वाला वेस्टेज बेच दिया जाएगा पचास रुपए के हिसाब से, नंबर वन अकाउंट। समझ रहे हो बात को सर? इसका मतलब यहां पे बहुत सिंपल सी बात है, हमें दो process बना ले, और ज्यादा नहीं, छोटे छोटे process बनेंगे यहां। process यहां पर्टिकुलर, यहां पे यूनिट अमाउंट, यूनिट अमाउंट, इसको नाम दे देते हैं process ए। कितने process बनाने भाई साहब? दो process बनाने, ये लो दूसरा process भी बन गया। दूसरा process कौन सा बनाओगे सर? बी। अब कहता है कि 200 टन लगाए हैं, मटेरियल 2000 रुपए का, तो मैंने यहां डाला मटेरियल, यहां डाला मैंने मटेरियल, ध्यान दीजिएगा आपको विजुअल होना चाहिए, नहीं विजुअल है थोड़ा इधर कर देते हैं। हमने डाला मटेरियल और कितने टन डाले और उस पे जो खर्चा हुआ, सर ये 200 टन कहां लिखा हुआ है? ये रहा लिखा हुआ 200 टन, समझ में मटेरियल लगा दिया। अब लेबर भी लगा सर, लेबर कितने का? तो यूनिट थोड़ी है, लेबर अमाउंट में, सारा अमाउंट में डिजिट है। वर्क एक्सपेंस लग गया, कहता है 10% नॉर्मल मटेरियल वेस्टेज होगा, 10%, तो लगाए 200 यूनिट, तो बाय साइड में लिख दूंगा नॉर्मल लॉस, और नॉर्मल लॉस कितना हो गया 20, और इस मटेरियल को हमने 50 पैसे के हिसाब से बेच दिया। तो सर 20 को 50 पैसे के हिसाब से बेचोगे तो कितने का बिकेगा, 10 रुपए का। पहला process बनके तैयार। यहां पे बना 200 और ये दो तीन हजार पैंतीस सौ, दो सौ और पैंतीस सौ। नेक्स्ट process में कुछ नहीं बोला, जाने के लिए तैयार है तो किस process में भेज दे बताइए? process बी में। कितने? 180। कितने रुपए का? 3500 रुपए का। अब मुझे बताइए मैं पहले यहां क्या लिखूं, कौन बताएगा process? जल्दी बताइए जितने बच्चे लाइव में हैं, क्या लिखूं मैं process? बाय साइड में अभी जितना फॉर्मेट में लिखा है लॉस भी होता है और कोई नेक्स्ट process में जाता है, यानी इधर से हमारा सारा मटेरियल बढ़ जाता है और इधर से घट जाता है। ये थोड़ा सा लॉजिक लेके चलना। क्या आएगा बताओ? बच्चे कह रहे हैं सर अब यहां पे आपको लिखना चाहिए, क्या लिखना चाहिए सर? लिखना चाहिए आपको process ए लिखना चाहिए। क्यों भाई सर? ए से आएगा। कितने लिखने हैं? 180। कितने रुपए के? अब एक सवाल मेरे मन में, कौन बताएगा मुझे बताओ, process ए का per unit cost, simple general knowledge वाला सवाल है ये। बच्चे पूछे 10 कहां से आया सर? 10 आया आपका, आपने 20 यूनिट बेच दिए, कितने से? 0.5 पैसे के हिसाब से। कहां लिखा है 0.5 पैसा? अरे कहां गया, ये रहा। मुझे पर यूनिट कॉस्ट कौन बच्चा बताएगा? सर process बी में 3500 रुपए कैसे आया? ओ हाँ, ये ठीक बोल रहे हैं बच्चे। सर 3500 कैसे ले लिया आपने? 3500 माइनस करोगे तो 3490 लेना है ना, बिल्कुल सही जवाब, ये 3490 ही आएगा। मेरा सवाल है कि भैया इस process में जो यूनिट हमारा फिनिश्ड हुआ है, पर यूनिट कॉस्ट बता दीजिए कि जो मैंने माल तैयार किया है एक यूनिट के लिए मुझे कितने रुपए खर्चने पड़े हैं।
एक बच्चे ने, अमनदीप ने सत्रह रुपए पचास पैसे, अदिति ने भी सत्रह रुपए पचास पैसे जवाब दिए हैं। जनरल नॉलेज की क्वेश्चन है ये। आप भी बताओ कितने आए, करो फिर। मैंने कहा process इसमें माल तैयार किया है, कितने का माल, कितने यूनिट माल तैयार किया है, कितने, 180 टन, उस पर खर्चा कितना आ गया 3490। तो मुझे इसमें जानना है कि जो माल तैयार किया है एक टन का कितना पैसा लगेगा। गर्वित का भी 17.5, अदिति का भी 17.5 और बाकी सभी बच्चे जितने लाइव है सभी जवाब दें। Why the price of normal loss 10? सोना का कहना है कि सर 10 कैसे आया, ये रहा मल्टीप्लाई किया, 20 को 0.5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 10 आ जाएगा। एक बच्चे ने जवाब दिया सर 19.38 लिखो, एक और 19.4, 17.5, हर बच्चे का अलग अलग जवाब। एक का 19.38, 17.5, हर किसी का अलग अलग जवाब। चेक करते हैं भैया, सिंपल सी बात है, टोटल यूनिट खर्चा आया 3490 और आप बना के तैयार कर पाए हो 180, तो इसको जब सवाल को सॉल्व करेंगे तो 19 पॉइंट जो भी मैं देख लूं 19.38, जिसने जो मर्जी बोला हो आंसर तो यही है, 38 ठीक है, और जिसने 19.4 भी बोला उसका भी आंसर ठीक है। 17.5 भाई साहब गलत है। 17.5 पता है कैसे निकाला बच्चों ने, इसको डिवाइड कर मारा इससे, भैया ये सब भी माइनस करने के बाद आपको निकालना है पर यूनिट कॉस्ट। क्लियर है? 19.17 तो गलत है अंशु, ये जवाब गलत है आपका 19.17। दीपांशु ने तो पूरा 888 कर दिया। समझ में आया? यानी अगर आपसे पूछ ले एग्जामिनर पर यूनिट कॉस्ट बता भाई निकाल के, तो जो लास्ट वाला यूनिट होता है उसको डिवाइड करके निकाल सकते हैं पर यूनिट कॉस्ट। ठीक है, अगले के लिए तैयार रखना, अगले का पर यूनिट कॉस्ट मैं पूछ लूंगा। यहां पे बोला गया है कि show the process number 1, सिर्फ एक ही process बनाए और ज्यादा नहीं, लेकिन हम दोनों बना लेंगे। ठीक है, हम दोनों बना लेते हैं। सवाल जितना रिक्वायरमेंट था इतना ही था। अब फिर से दूसरे process में मटेरियल लगा, बोला भैया मटेरियल नहीं लगा है, कोई बात नहीं। क्या लगा इसमें? लेबर 500, और क्या लगा? वर्क एक्सपेंस 300 रुपए बस। सर इसके अंदर भी नॉर्मल लॉस हो जाएगा, तो बाय साइड में नॉर्मल लॉस, इसका 10% यानी 18, और बिकेगा कैसे? ये 18 यूनिट बिक जाएगा 0.5, अजम्पशन है कि सारा यही बिक रहा है यानी 9, तो जवाब आया 180 और 34 8 4200, अब बाय, अब इसको एफ जी नाम दे दो। एफ जी क्या है सर? फिनिश गुड्स, बन के तैयार हो गया, इसके बाद कुछ नहीं है। तो आ गया आपका 180 माइनस में 18, 160 और ये 4290 माइनस 9। मैं उम्मीद करूंगा हर बच्चे का इसका जवाब सही आएगा कि इसका पर यूनिट कॉस्ट बता दो, इसका पर यूनिट कॉस्ट बता दो। कौन बच्चा बताता देखते हैं।
छब्बीस पॉइंट छब्बीस
बच्चे कह रहे हैं सर पचास रुपए है, आप पचास पैसे गलत लिख रहे हो, पचास रुपए है। अब वो यहां गलत है भाई साहब, यहां गलत है, यहां पॉइंट नहीं दिख रहा। ये बुक के अंदर भी मिसप्रिंट होगा, अगर नहीं होगा तो पॉइंट है यहाँ पे, क्योंकि हमने खरीदा ही है। देखो आप खरीदे ही रहे हो दो हजार रुपए में, एक रुपए के हिसाब से खरीद रहे हो तो पचास रुपए का स्क्रैप कैसे बेचेंगे? अगर ऐसा सिचुएशन रहा तो मैं तो स्क्रैप ही बेचूंगा बस हमेशा, मुझे जरूरत ही नहीं है काम करने का। ठीक है, वो मिसप्रिंट था। बच्चों ने कुछ ने जवाब दिया 26.4, चेक करते हैं कितने बच्चे इस पे डटे हुए हैं। 26.42, 26.425, 26.48, 18 यूनिट कैसे आया? 10% का लॉस हो रहा है सर, तो जो भी इनपुट डालेंगे ना इसका 10% का नुकसान होगा जो कि इधर पहुंच जाएगा।
उसमें से पचास डायरेक्ट पचास
इसने ऐसा तो नहीं बोला पर यूनिट। ओके, बच्चे कह रहे हैं 50, ठीक है ठीक है ठीक है, बच्चे कह रहे हैं सर डायरेक्ट 50। यहां पे हमारे साथ एग्जामिनर ने चालाकी चल दी और चालाकी बोला यहां पे ना थोड़ा मिसप्रिंट लगा, चलो छोड़ो बुक के आंसर को छोड़ो, ये मेरा क्वेश्चन है, 50 पैसे पर यूनिट है, ये मेरा क्वेश्चन है, बस बात खत्म। आप बुक वाले के हिसाब से बुक में बोल रहे हैं कि 50 रुपए में जितना भी स्क्रैप है सारा बेच मारा हमने, ये मेरा क्वेश्चन है, मैं बोल रहा हूं मैं 50 पैसे में बेचूंगा, बात खत्म। 10% लॉस कहां लिखा है? ये रहा।